सभी पेरेंट्स के लिए है जो अपने बच्चों को अपने बच्चों को उनको कोसते हैं। एक बार मुझसे एक फीमेल मिलती है और बोलती है कि मेरा बच्चा ऐसे निकल गया, मैंने जानती नहीं थी ये ऐसे से ऐसा कर जाएगा। मैं कहता हूँ वो निकल नहीं गया, उसको निकाला गया है और कोई और नहीं निकाला है, उसके माता पिता ही उसको निकाले हैं। मैं कहता हूँ एवरी चाइल्ड is special. जितने भी बच्चे पैदा लेते हैं उनका ब्रेन एक लेवल होता है, उसमें सोचने का समझने का कैपेसिटी भगवान ने सबको एक समान दिया, लेकिन उसमें कुछ लोग आगे निकल जाते हैं और कुछ लोग पीछे रह जाते हैं। इसका मुद्दा क्या है? कभी आपने इसके बारे में रिसर्च किया है? मैं कहता हूं ये सारा छेड़खानी सिर्फ उसके घर में ही होता है, जिसे आगे चल करके वो बच्चा अपने मानसिक संतुलन को खो करके डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और एक अलग पथ में चलना स्टार्ट कर देता है। आपने ऐसी भी चीज़ें घटनाएं देखी होंगी, एक बच्चा अपने घर में अपनी कमियों को ना बता करके अपनी सारी कमी को अपने एक फ्रेंड को बता देता है। क्या आपने ऐसा कभी सुना है? इसका मेन साइकोलॉजी रीजन क्या है, आप उस चीज को समझिए। मेरे नजर में अगर एक बच्चे को पाला जाए ना, तो एक बच्चा जब एक से लेकर पांच साल तक रहे तो मैं कहता हूं उसकी सारी इच्छाओं को कंप्लीट करो। अगर वो अगर गाड़ी भी मांग रहा है ना तो वो भी लाकर आप दे दो, क्योंकि आप पता है वो मांगे नहीं है, क्योंकि उसको जानकारी नहीं, उसको जानने का लेवल कुछ पता नहीं है। वो जितनी भी जितना आप उसको देना चाहते हो, जो भी मांगे आपसे सब कुछ दे दो उससे, उसकी हर इच्छाओं को कंप्लीट कर दो सिर्फ फाइव इयर्स तक, पांच साल तक। उसके बाद पांच से लेकर दस साल तक, जैसे ही बच्चा पांच से लेकर दस साल तक होता है, पांच साल दुनिया में उसका सबसे बड़ा आप दुश्मन बन जाओ, उसे इतना टॉर्चर कर दो कि वो आपकी परछाई से भी डरना स्टार्ट कर दे। इतना आप टॉर्चर उसको करो। और उसके बाद जैसे ही दस साल का हो जाए वो बच्चा आपका, दस ग्यारह बारह साल का, जैसे उसमें यूथ अवस्था आ जाए, जैसे ही एक यौनवा आरंभ हो जाए, वैसे एवरी पेरेंट्स को, जितने भी इस video को पेरेंट देखेंगे उनके लिए स्पेशल है कि वो पेरेंट्स अपने बच्चे को वो सारी खुशियां देना पुनः स्टार्ट कर दें, उसको एक फ्रेंडशिप बनाना स्टार्ट कर दें, अपने ही बच्चे को अपना फ्रेंड बना लें, उसको एक फ्रेंड वर्ल्ड व्यवहार करें, उसे सारी वो चीज़ें बताएं कि जो एक अपनी कमियों को बताएं, उसकी कमियों को जानें, एक घुल मिल जाएं।
और उसकी बुराई पर भी ना डांटे, चाहे गलती से गलती भी करे उसको डांटो मत। अगर आप एक अच्छे उसके फ्रेंड बन जाओगे तो दूसरों को बताने के बजाय वो आपका बच्चा आपसे स्वयं बताएगा अपनी कमी, और जैसे ही आप उसकी अपनी कमी बताएगा, आप तो उसके गार्जियन हो, आप उसके फ्रेंड के साथ साथ आप उसके पेरेंट्स हो, तो आप तो उसे सलाह दोगे। और ये कहते हैं ना, जब बच्चा बारह चौदह तेरह साल का हो जाता है तो अपने माता पिता से ज़्यादा वो अपने फ्रेंड की बात मानता है। तो मैं ऐसे में कहता हूं, अगर एवरी पेरेंट्स अगर एवरी पेरेंट्स प्रत्येक माता पिता ही अगर फ्रेंड बन जाए अपने बच्चे को एक यूथ की अवस्था में, तो जो फांसी की सजा, सुसाइड की सजा हमारे सोशल समाज में जो दिखाई जाती है, ये शायद कम हो जाए। ये मेरा जेन्युइन तरीका है, ये मेरी स्वयं का ओपिनियन है। अगर ऐसा करने से मैं कहता हूं हंड्रेड परसेंट ये इंडिया हमारा आगे बढ़ेगा, अगर ऐसा कर दिया जाए तो। क्योंकि वो अगर कोई बच्चा अगर चोरी कर रहा है या फिर गलत डिस्ट्रैक्ट पर जा रहा है तो उसकी सबसे बड़ी वजह होती है अपने माता पिता, क्योंकि वो डरता है कि इनसे बताऊंगा तो कहीं कहीं और कुछ ना हो जाए। उसके बजाय वो बहुत बड़ा, कभी कभी ऐसा आ जाता है, बहुत बड़ा फैसला ले लेता है। मैंने विश्वास नहीं करोगे, मैंने ऐसे ऐसे बच्चे को भी देखा है जो कभी सोच नहीं सकते थे कि एक दिन इसकी लाइफ ऐसे हो जाएगी, my dear, इतनी खतरनाक हो जाएगी, लेकिन ऐसी हो चुकी है। आप बिलीव ही नहीं करोगे, ऐसा हो चुका है। तो ये सिस्टम, ये जो मैं बायोलॉजी जूलॉजी बता रहा हूँ, ये जो स्पर्म के बारे में बता रहा हूँ, जो डिस्ट्रैक्शंस के बारे में बता रहा हूँ, जो लवेरिया के बारे में, ये सारी डिस्ट्रैक्शंस एक बच्चा अपने फ्रेंड से शेयर करता है, तो मैं कहता हूँ एक पेरेंट को ही एक फ्रेंड बन जाना चाहिए। अगर ऐसे में वो बन गया तो शायद वो मैक्सिमम अपने फैमिली को, वो पेरेंट अपने फैमिली को अच्छे प्रकार से, फिर से समझिएगा, मैं इस चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ, पहली बार रिपीट कर रहा हूँ ताकि आप इसको बहुत ही अच्छे प्रकार समझ जाएं। एक पेरेंट्स को, एक माता पिता को अपने बच्चे को कैसे रखना चाहिए। जैसे ही बच्चा जन्म लिया, एक साल से पांच साल तक उसको उसकी सारी इच्छाओं को कंप्लीट कराओ, क्योंकि उसको अभी दुनिया का ज्ञात नहीं, उसको कुछ जानकारी नहीं है। अभी तो एक माटी का छोटा सा गिलवा पुतला है। जैसे ही पांच से दस साल वो जानने की लेवल बन जाती है और जानकारी जब उसको आने लगती, धीरे धीरे नॉलेज होना लगता है, तब आप उसका सबसे बड़ा दुश्मन बनो, ताकि वो डरे आपसे, कुछ और ना करे।
दस साल का हो जाएगा तो किसी की नहीं गुनेगा, तब आप उसका फ्रेंड बन जाओ, एक दोस्त बन जाओ। मैं जानता हूं कहना आसान है, करना कठिन है, लेकिन इस समय संसार my dear ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो असंभव है। अगर आप करना स्टार्ट कर दोगे, अगर आप इस चीज़ को फॉलो करोगे, करना स्टार्ट कर दोगे कि ये चीज़ें ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगी। आप आने वाली अपनी पीढ़ी को, आने वाले अपने जनरेशन को आप संभाल सकते हैं। नहीं तो ये जिस तरीके का डिस्ट्रैक्शन से चल रहे हैं, जिस तरीके से ये बीमारी चल चुकी है, वो आने वाले दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार छब्बीस, तीन से चार सालों में पूरी तबाही मचा देगा हमारे इन नौजवानों को। क्योंकि जितने भी स्टूडेंट हों या फिर और लोग हैं, डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं अपने मार्ग से जब उनकी एज चौदह, पचास, साठ, सत्तर हो जाती है, क्योंकि उनके दिमाग में हार्मोन चलना स्टार्ट हो जाते हैं। ऐसी सिचुएशन में एक पेरेंट्स को उसका फ्रेंड बनना बहुत ही ज़रूरी है, तब तो वो अपने परिवार को सुधार पाएगा, वरना परिवार तो यूं ही बिखर जाएगा। Thank you. मैं विकास फिर मिलूंगा। अगर video अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर हमारे चैनल पर